नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का LAST EXAM के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, दो दिन से काफ़ी मैसेज आ रहे हैं कि भाई एक आखिरी मौका है हमारे पास और 25 तारीख को सुबह 11 बजे हम भी अपना हैशटैग लेके ट्विटर पे पहुंच जाते हैं। लेकिन दोस्तों मुझे एक चीज़ बताइए, क्या आप सच में नौकरी लगना चाहते हो? अपने दिल पे हाथ रखो और अपने आप से खुद से बोलो कि हाँ मैं सच में नौकरी लगना चाहता हूँ, हाँ मैं जीतना चाहता हूँ इन दलालों से। दोस्तों जिस प्रकार से हमने पिछला Delhi police कोर्ट केस के बारे में जितनी जी जान लगा के मेहनत करी, सब टीचरों को साथ में लेके हम आने की कोशिश कर रहे थे, अंकित सर के पास में गए, उनको सारी चीज़ें समझाई, आप लोगों को विश्वास दिलाना और विश्वास दिला के आप लोगों की जेब से उतने पैसे हम निकलवा पाए जितने की कोर्ट केस में लगते हैं। दोस्तों आप लोगों को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है, जब हम लोग दिल्ली में पंद्रह दिन तक कुत्तों की तरह ठोकरें खा के भटक रहे हैं, लोगों को जोड़ रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, और वो भी सारे अनजान लोग जिससे हमने पहले कभी मिला नहीं आज तक। दोस्तों दिल्ली का हालत पता है आपको क्या है? यहाँ पे अगर पेन मांगोगे ना तो पेन आपको खरीदना पड़ जाएगा, लेकिन कोई सिग्नेचर करने के लिए पेन आपको देगा नहीं। और हम एक गांव से आके यहाँ पे दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट जाने की बातें कर रहे थे आप लोगों से, हमने सारी व्यवस्थाएं कर ली थी, लेकिन लास्ट टाइम में आप लोग पीछे हट गए। ओनली दोस्तों पंद्रह लाख में से दो सौ बच्चों के हमारे पास पैसे आए, और वो भी कितने, पूरे पैंतालीस हजार रुपये। दोस्तों अगर ऐसा साथ देना चाहते हो आप लोग तो पच्चीस तारीख को सुबह ग्यारह बजे कोई ट्वीट आप मत करना, लेकिन अगर आप सच में साथ देना चाहते हो तो पच्चीस तारीख को हैशटैग modi_rojgar_do के साथ में अपना जो नया हैशटैग है SSC_delhi_police_exam_scam, इसके ऊपर अपनी जी जान लगा देना। और जिस तरीके से पच्चीस तारीख को लगभग पाँच से छः लाख ट्वीट आप लोगों ने करे थे, अगर इतने ट्वीट भी आप लोगों ने कर दिए तो दोस्तों आप लोगों को एक चीज़ का अंदाज़ा होगा, ये जो हैशटैग है पच्चीस तारीख को नंबर वन ट्रेंड करेगा। अगर आप लोग दूसरे नंबर पे भी इसको ट्रेंड करवा दिए तो पहले के साथ में हमेशा दूसरा जरूर दिखेगा, ये चीज़ आप ध्यान रखना। और ये लास्ट मौका है, इसके ऊपर मैं अब, अब लगातार पच्चीस तारीख तक लगातार वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को मोटिवेट भी करूंगा, और आप लोग इस वीडियो को जितना फैला सकते हो उतना फैला देना। दोस्तों मैं ये फेस वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मेरा माइक ख़राब होने की वजह से उसमें आवाज़ का प्रॉब्लम हो गया था। तो दोस्तों अगर आप सच में जीतना चाहते हो तो अपनी जी जान लगा देना। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, पंद्रह लाख बच्चों की बात है यहाँ पे, कोई एक दो बच्चा नहीं है। अगर एसएससी में एक दिन में पच्चीस लाख ट्वीट कर सकते हैं तो Delhi police के बच्चे भी पाँच से छः लाख ट्वीट करके अपने ट्रेंड को दूसरे नंबर पे तो ला ही सकते हैं। मैं आपको पहले नंबर पे लाने की नहीं बोल रहा हूं, और आप लोगों को भी पता है इतनी ज़्यादा उनकी पावर है, उनके सामने हम पहले नंबर पे कभी भी नहीं आ सकते। लेकिन दोस्तों जो आपकी पावर है उसका अगर आपने सही से इस्तेमाल करा तो दूसरे नंबर पे अपना ट्रेंड आ जाएगा।
इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना, जब दूसरे नंबर पे ट्रेंड आएगा तो पहले के साथ में हमेशा देखा जाएगा। और मैं आप लोगों को ये चीज़ नहीं बोल रहा कि आप लोग हैश हैशटैग modi_rojgar_do का यूज मत करो, दोनों का यूज करो, लेकिन आप लोग अपने हैशटैग Delhi police का ज़रूर यूज करना। और ये हैशटैग है, इसको 25 तारीख तक जितना भी इस वीडियो को फैलाना चाहते हो उतना फैला देना। बाद में ये मत बोलना कि मोहन भाई ने साथ नहीं दिया। मैं आप लोगों से 2 दिन हो गए इसी मैटर में बात कर रहा हूँ। कम्युनिटी कई बार मैं पोस्ट कर चुका हूँ कि क्या आप लोग चाहते हो Delhi police के लिए एक बार फिर से आवाज़ उठाना। अगर दोस्तों आप में जज्बा है जीतने का तो 25 तारीख को सुबह 11 बजे अपने हैशटैग के साथ में तैयार रहना। काफ़ी सारे वीडियो इसके बारे में मैं आप बनाने वाला हूं 2-3 दिन में, तो वो आपको मिलते रहेंगे। किस प्रकार से आपको ये जितने भी सारे मीम्स वगैरह मैंने बनाए थे वो भी आपको मिल जाएंगे। और Delhi police का जो हैशटैग है वो एसएससी वालों के बीच में घुस जाना चाहिए, ये चीज़ आप ध्यान रखना। तो चलते हैं इस वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।